नमस्कार, मैं हूं जैनिश मसीह और आपका स्वागत है Public Asia News में। अब वक्त है madhya pradesh की बड़ी खबरों से आपको रूबरू कराने का। पहली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, Pune hit and run case में madhya pradesh के रहने वाले दो इंजीनियर्स की मौत हो गई। हादसा 18 मई की रात को 2 बजे के करीब हुआ। इस हादसे के आरोपी नाबालिग को किशोर न्याय बोर्ड कोर्ट ने घटना के 15 घंटे के अंदर ही कुछ मामूली शर्तों पर जमानत दे दी। इसके बाद से मामले ने तूल पकड़ लिया है। कांग्रेस नेता और सांसद राहुल गांधी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक वीडियो शेयर कर फैसले पर सवाल उठाए हैं। साथ ही उन्होंने केंद्र सरकार पर भी हमला बोला है। वीडियो शेयर कर राहुल गांधी ने कहा कि bus driver, truck driver, Ola, Uber और ऑटो अगर गलती से किसी को मार देते हैं तो 10 साल की सजा हो जाती है, चाबी उठाकर फेंक दिया जाता है। लेकिन अगर अमीर घर का 16-17 साल का बेटा पोर्श गाड़ी को शराब पीकर चलाता है और दो लोगों की हत्या कर देता है तो उससे कहा जाता है कि निबंध लिख दो। ये निबंध बस, ऑटो और ऊबर ड्राइवर से क्यों नहीं लिखवाते? वहीं अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, madhya pradesh कांग्रेस के अध्यक्ष जीतू पटवारी लगातार madhya pradesh सरकार को घेरते नजर आ रहे हैं। अब उन्होंने एक बड़ा आरोप सरकार पर लगाया है। पटवारी ने अपने सोशल साइट एक्स पर लिखा कि एक चौंकाने वाली जानकारी सामने आ रही है। तीन लाख तिहत्तर हजार करोड़ के कर्ज में डूबी madhya pradesh सरकार देश के दूसरे राज्यों में मौजूद एमपी के अलग-अलग विभागों की संपत्ति बेचने और उसे किराए पर देने की तैयारी कर रही है। वहीं अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, मुरैना जिले के सिविल लाइन थाने में पदस्थ टीआई रामबाबू यादव के भाई राम अवतार यादव के घर देर रात फायरिंग की घटना हुई। फायरिंग करने वाला आरोपी सीसीटीवी कैमरे में कैद हुआ है और पुलिस उसकी तलाश में जुट गई है। अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, वैशाख शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी पर वैसे तो पूरे नगर में नृसिंह जयंती पर्व धूमधाम से मनाई जा रही है, लेकिन देवास रोड स्थित इस्कॉन मंदिर में इस उत्सव की एक अलग ही धूम मची हुई है। मंदिर में भक्तों द्वारा उपवास रखकर भगवान की जयंती मनाई जा रही है। इस्कॉन में सुबह से भी भक्तों की भीड़ लगी हुई है। आकर्षक विदेशी फूलों से भगवान को सजाया गया है। इस्कॉन मंदिर के प्रवक्ता राघव कीर्ति दास ने बताया कि इस साल मंदिर में ये उत्सव 5 दिनों के लिए मनाया जा रहा है, जो कि 23 मई तक चलेगा। वहीं अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, एमपीपीएससी और राज्य सरकार के 87-13 फॉर्मूले में फंसे उम्मीदवारों ने HighCourt से इच्छा मृत्यु मांगी है। एमपीपीएससी और कर्मचारी चयन मंडल ईएसबी के 13% रिजल्ट रुके हुए हैं। छात्रों ने जबलपुर HighCourt को पत्र लिखकर कहा कि रिजल्ट जल्द से जल्द जारी कीजिए। छात्रों ने कहा कि यदि रिजल्ट जारी नहीं किया जा रहा है तो छात्रों को इच्छा मृत्यु की अनुमति दी जाए। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें Public Asia News. धन्यवाद।